Hello friends, welcome back to my channel So friends, season 2 काफे ज़्यादा ज़्याद ज़्याजिस लाएगा, especially Halil के लिए तो देखे friends, Halil जानब को कहीं भी जाने नहीं देगा जानब तो लिए Halil कुछ भी कर सकता है, लेकिन उसको अपने से दूर नहीं अने देगा तो देखे friends, जानब Halil को ट्रेट करेगी कि वो उसको जोड़के चले जाएगी और उसके साथ नहीं रहेगी और अब देखे friends, Halil की हल्प कैसे करेगी तो देखे friends, जानब Halil को बहुत जादा जो हर्ट करने जा रही है और इन दोनों के marriage बेकुल भी वैसी marriage नहीं होगी जैसे कि Halil और जानब ने जो है dream देखा था तो देखे friends, अब सल्मा और ग्रेंडमा ही इन दोनों के marriage को परटेक कर सकते हैं और अब देखे friends, जो ग्रेंडमा है वो क्या करती है और Halil अब क्या करेगा इनका friends, Halil जैनब से और उसकी family से माफी मावने के लिए भी ready होगा लेकिन अब उसको देखे माफी कैसे मिलती और Halil को कब तक पता चालेगा जैनब पर सारा साथ उसकी खुद की हांट में बताया और उसकी हांट उसके साथ कितनी ज़्यादा जैनब और जैनब और Halil को कुपी भी happy नहीं रहने जाएगी तो देखे friends, वो कब तक exposed होगी लेकिन अब देखे friends, Halil अपनी punishment से बलकुल भी scared नहीं है वो scared है तो सिर्फ पर सिर्फ जैनब को lose करने से और आप देखे friends, जैनब का revenge कितना ज़्यादा painful होने जा रहे हालील और जैनब दोनों के लिए क्योंकि friends, जैनब और Halil कुछ भी करने ये दोनों एक दूसरे के बगार बिलकुल भी नहीं रह सकते तो देखे friends, अब Halil जो है अपने इस biggest scare को कैसे handle करेगा और Salma Halil जैनब की help करेगी, क्योंकि friends, Salma Halil जैनब को support नहीं उने दीगी और आप देखे friends, Halil जैनब को क्या करेगा जैनब को रोपने के लिए और जो राइटर है, सब कुछ wrong कर रहा है, Halil जैनब के लिए दोनों यहां तक और एड़ी बहुत अदा मुश्किल से पहुंचे और अपे सारी चितों के बाद इन दोनों की life में और ज़्यदा एक दूसरे की life को हल बना रहे हैं जैनब क्या बनता है और जैनब क्या करेगी, होफिली राइटर कुछ भी wrong नहीं करेगा इन दोनों के साथ लेकिन अब जैनब क्या बनता है, जैनब और हाले इनकी life में क्या biggest changes आते हैं और क्या new trouble इन दोनों को face करने पड़ेगी, thank you for watching, take care, I love, we see you, bye bye, take care